दोस्तो हिंदू धर्म में सभी अपने पुर्वजों का स्राध करते हैं ताकि उनकी आत्मा को सांती मिले लेकिन कईयों के मन में यह सवाल जरूर उठता है कि अगर पुर्व जनम का सिधान्त सही है और आत्मा एक सरीर छोड़ने के बाद दोबारा दूसरा सरीर धारन कर लेत हैं दोस्तो हिंदू धर्म में पुर्व जनम की अवधारना है लेकिन फिर भी जो मनुसे मृत्य को प्राप्त होता है उसके लिए हम स्राध करते हैं जबकि इस अवधारना के अनुसार उस आत्मा ने तो कुछी दिनों में दोबारा जनम ले लिया होगा अब सवाल यह है कि फिर हम किन आत्माओं के लिए स्राध करते हैं क्यूंकि इस संसार को त्यागने वाली लगभग सारी आत्माओं ने तो दोबारा जनम ले लिया होगा दोस्तों इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको स्राध के कंसेप्ट को समझना होगा और साथ में यह भी कि प्रेंट्स जब कोई आत्मा सरीर छोड़ती है तो उसके दूसरे जन्म लेने तक का सफर इतना आसान नहीं होता जितना हम सोच रहे हैं जब कोई मनुस्य मिर्ति को प्राप्त होता है तो उसकी आत्मा अपने साथ केवल सुछम सरीर संचित कर्म और स्मिर्ति ही लेकर नहीं ज जाता है संसकार का अर्थ है आत्मा की वो गहरी भावनाएं जो उसकी इस भौतिक सरीर से जुड़ी हुई है और जो उसने यहां जिया और महसूस किया है सरीर छोड़ते वक्त भी आत्माएं चाहकर भी अपनी वो भावनाएं नहीं छोड़ पाती और साथ लेकर चली जाती है हम सराध इसी उद्देशे से करते हैं कि ओ पूरवज जो इस संसार को छोड़ कर जा चुके हैं ओ इस संसार से मिले राग, दोयस, मोह, इत्यादी से भी मुक्त हो जाएं और उनकी आत्मा सांती से इस संसार से अपना सब कुछ त्याग कर बिदा ले ले जब आत्मा अपना नस्वर सरीर त्यागती है तो वह कर्म के सिध्धांत के अनुसार दूसरा सरीर धारन करने के लिए अथवा पुनरजनम के लिए प्रतिक्छा करती है लेकिन इस बीच ओ आत्माएं अलग-अलग लोकों में भटकती रहती है उस दोरान ओ आत्माएं ना क सित्र लोक में गई हैं ओ मनुस्ति योनी में ही जन्म लेगी स्रिमत भगवत गीता के नौमे अध्याय के 25 में असलोक में कहा गया है कि देवताओं को पूझने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं भूतों को पूझने वाले भूतों को प्राप्त होते हैं धर्म पर चल प्रियास करने लगते हैं एसी आत्माओं के लिए स्राध ही केवल एक मर्ग होता है सांसारिक बंधनों से मुक्ती का जब हम स्राध करते हैं तो स्राध उन आत्माओं को समर्पित होता है जिन्होंने अब तक मनुस्योनी में जन्म नहीं लिया या जिनकी आत्मा किसी कारण बस भटकती रह गई है स्राध के जर्ये हम उन आत्माओं की सांती की प्राथना करते हैं और उन्हें यह संदेश देते हैं कि वो अब इस संसार के मोह माया को त्याग कर जा सकते हैं क्यूंकि उनके छूटे उत्तरदाईतों को अब दूसरे लोग संभाल सकते हैं मिर्तिव के बाद से लेकर दोबारा जन्म लेने के बीच के समय में वो सांती से रह सकें उसी के लिए स्तराध किया जाता है तो उमीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना मत भूलिएगा और दोस्तों ऐसे ही हिंदु धर्म से जुड़े हुए इंट्रेस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए अफमारे चैनल ग्यानमंधन को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा अफमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए जानते रहिए धन्यवाद जय हिंद